हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसे सवालों के आंसर बताने वाला हूं जो कि बहुत ज़ादा लोग इसमें परिसान हैं और कल राज से जब से राइशेशन शुरू है तब से मेरा कमेंट बॉक्स लगवगि अदा इनों हमें इसी सवालों से भादिया इस प्रकार के सवाल नोस्ता करता जो उस सब्सक्राइब कमार लोग ने चैनल को सब्सक्राइब करना। बिल्कुल ना भूलें तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या है लोगों के सबसे ज्यादा जो लोगों को डाउट है तो पहला बनता है लोगों के दिमाग में रोज कितने SMS भेजने हैं तो कईयों के मिन में इस प्रकार की दार ना है कि जो हम ज़्यादा SMS भेजेंगे तो हमारा सेलेक्शन जल्दी हो जाएगा और हमारे पास कॉल आने के चांसे से ज्यादा हो जाएंगे तो देखिए मैं आपको बता दूँ कि जो के वीसी गैडलाइन से इसमें बिल्कुल साफ साफ बताया गया है कि आप चाहें 20 मेसेज भीजिए 50 मेसेज भीजिए SMS के जए लेकिन आ मतलब यह हुआ कि आपने उसका अंसर दे दिया और आपका पहला वैलिड मेसेज चला गया उसके बाद चाहें 50 मेसेज भीजिए 100 मेसेज भीजिए वो उस मेसेज को कंसिडर नहीं करेगा आपका जो फर्स मेसेज चला गया उसी के विहाब पे आपके पास कॉल आनी होगी त कॉस्चन के लिए एक मेसेज ही काफी है कि अगया फ्रेंड्स डाउट के लिए है चले नेक्स देखते हैं नेक्स जो पूछा गया है जातर लोगों के द्वारा क्या सोनी लिव एप और एसमेस दोनों से आंसर भीज सकते हैं यह यह वी कॉस्चन बहुत आया था मेरे पास क यह सब क्या दोनों सोनी लिव एप से भी भीज दिया कि एसमेस से भी भीजना है यह एसमेस से भीज दिया कि सोनी लिव एप से जरूरी है यह दोनों से भीज दूं क्या तो देखिए अगर आपके पास दो डिफरेंट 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 मोबाइल नंबर से आप अगर SMS भी करेंगे और एक ही मोबाइल नमर से आप सोनी लिप के द्वारा रेश्टरेशन कोश्चन का आंसर भी भेजेंगे तो वहां दिक्कत आ सकती है फिर क्या होगा कि जिस माध्यम से आपने पहला आंसर भेजा है जैसे मान लिजिए आपने सोनी लिफ के माध्यम से पहला आंसर आपने समिट कर दिया सबसto उसके बाद बाद में आप SMS भेज तेहीं तो SMS वाले आंसर को कंसिरेड नहीं करेगा क्योंकि आपके एक पहले ही SMS उनके पास यानि आंसर सम्मिट हो गया उनके पास और आपका मुवाइल नमर उनके पास चला गया तो आपके मुवाइल नमर से उस दूसरे आंसर को जो आप SMS के द्वारा भेज रहे हैं उसको किहां करें सबस्क्राइब करना है चोटा पास उसके बाद आपको बीच में इसपेस देना है या निकखाली जगा छोड़नी है त्थिक है उसके बाद आपका सभी आंसर था आपको वी सब्सक्राइब करना है उसके बाद फिर से खाली जगा छोड़नी है और उसके बाद आपको अपनी उमर करनी है उमर कैसे जैसे मार भी क्या है उसमें लिखी हुई है 10 मई को आपकी उमर, 10 मई 2021 को आपकी उमर कितनी हो रही है वो भी उमर जो लिखनी है आपको पूरे years में लिखनी है कोई months वगरा यू नहीं करना है उसमें जैसे मान लीजिए आपकी जो date of birth है वो सितंबर में आती है, 10 सितंबर आती है तो kbc, space 20, space 25 और फिर space record देना है उसके बाद आप male है तो m, female है तो है ठीक है? इस पर कार भेजना है आपको तो ये आपका जो है right answer हो जाएगा और ये ही बिल्कुल correct format है ठीक है? तो चलिए हम next question देखते है next question जो आया है एक दिन answer देना भूल गए तो call नहीं आएगी क्या ये भी question बहुत लोगों के आएगे कि सर अगर हम आज answer देना भूले कल रात से ही answer आने सुरू हो गए question आने हमने आज नहीं जा तो देखिए अभी आपके पाश टाइम है अगर आप नहीं उस question का answer दिया तो आप आज रात 8 बच के उनसर मिंट तक उस question का answer दे सकते हैं और registration में भागिदार बन सकते हैं ठीक है वाइदवे आप फिर भी भूल जाते हैं और आज वाली question नो बजे के बाद आपको याराता है कि आप उसके आगे भी continue कर सकते हैं कोई problem नहीं है मान लिजिए आप दो दिन भी भूल गए तो आप तीसर दिन से registration questions के आंसर दीजिए SMS और सोनी ली वैप के द्वारा और आपका registration वैलिड माना जाएगा और आपके पास भी call आने के उतने ही चांसे सोंगे ठीक है इसका क्या process होता है जैसे आज आपने answer भेजे ने इन नंबरों का क्या होगा एक fix date होगी जैसे साथ दिन बाद random software के द्वारा इन नंबरों को select किया जाएगा जो कि जिनका जिन्होंने 10 तारीका सवाल भेजाए 10 तारीक के सवाल का जवाब भेजाए अब आपने 11 का भेजाए तो आपका अगले दिन वाले में आ जाएगा आप उसमें भेज दीजिए ठीक है कोई problem नहीं अगर एक दिन भूल जाते हैं तो या मानली जी एक दो सवाल बीच में गलख भी हो गए तो ऐसा मत समझें कि आप बाहर हो गए है नेक्ट दे आप उस अगले question का सही answer दीजिए ठीक है और answer everyday दिना है आपको ताकि आपके पास call आने के सबसे ज़्यादा चांसे सब्सक्राइब कर लिए लेकिन ब्लैक स्कीन आ रही है कल रास से बहुत ज़्यादा लोग के यह question है मेरे पास के सार मेरा तो सुनी लिए पर चली नहीं रहा है अब हो गया है लेकिन जैसी register नाओ करते हैं और black screen आ जाती है उसके आगे कुछ नहीं हो रहा है तो देखिए इसके दो कारण हो सकते हैं एक तो आपका net connection खराब है तो net connection वेगार है आपका और दूसरा क्या है कि आपका phone जो है उस app को support नहीं कर रहा है तो आप दूसरे phone में ट्राइ कीजिए आपका connection चेक कीजिए ठीके दोस्तों तो आज की वीडियो मुझे लगता है यहीं समाप्त होती है और आपके सारे डाउट दूर हो गया होंगे फिर भी अगर किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमसे comment box में पूछ सकते हैं आपके सभी सवालों का सही स जवाब दिया जाएगा ठीक है दोस्तों और मिलते हैं रात में फिर से 9 बुजे के नहीं कुछन के अंसर के साथ तो चली दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में